Hello everyone, my name is Rahul Umale. और भाई साहब कैसे हो आप लोग? भाई साहब हमारी तो वाट लग गई यार, एक अच्छी जगह जा रहे हैं, आपको पता चल जाएगा। बहुत ही लेट हो गए तो बस और ट्रेन व्रेन से तो बात बनेगी नहीं, तो इसीलिए टैक्सी फटाक से बुक कर ली यार। मतलब एक जगह पे आके देखा है यार, बहुत सारा टाइम लग रहा है, तो नहीं तो पूरा प्लान चौपट हो जाएगा। सो बने रहिए, कहाँ पर जा रहे हैं बताएंगे, बहुत ही लजीज जगह जा रहे हैं और आप लोग सभी एंजॉय करोगे। So stay tune. तो भाई साहब मोटू और मैं पहुंच गए भाई लोग यहाँ पे अड्डे पे मतलब फ्लिक्स बस के अड्डे पे आपको बताऊंगा। बस से जा रहे हैं और जा रहे हैं Paris. सो बने रहिए वीडियो में, आपको सारी ब्यूटीफुल चीज़ें दिखाएंगे। तो भाई साहब ब्रसेल्स की पावन धरती से Paris की पावन धरती की तरफ प्रस्थान करते हुए और बस में, फ्लिक्स बस में बस। तो भाई साहब मैं आपका Paris की गलियों में स्वागत करता हूँ, welcome to Paris. और अभी यार काफ़ी ट्रैफिक तो काफ़ी भयंकर था, तो वहाँ से फटाक से निकल के होटल में अपना सामान रखा और उसके बाद में डायरेक्ट निकल गए हम लोग एक्सप्लोर करने के लिए। सबसे पहली लजीज जगह दिखाएंगे आपको। आईफिल टावर के लिए थोड़ा सा वेट करते क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हम लोग वहाँ पे करने वाले। बट अभी जा रहे हैं हम लोग एकदम फेमस जगह, सो बने रहिए, सारी फेमस चीज़ें दिखाएंगे आपको लजीज। एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि भाई यहाँ पे इनिशियली आपको बहुत कन्फ्यूजन होगा ट्रैवल करने में फर्स्ट टाइम, फिर सेकेंड टाइम से एवरीथिंग will be normal. So अभी हम लोग भी जब पहले आए जस्ट फर्स्ट टाइम जैसे ही उतरे और उसके बाद में हमारे होटल तक के आने के लिए आए, वहाँ लग गए भाई 1.5 घंटा तो लग गया हम लोगों को साला, इधर से उधर उधर से उधर। बट कोई बात नहीं, अभी सारी चीज़ें समझ में आ गई है, तो अभी एकदम धमाधम जा रहे हैं, तो बने रहिए। तो भाई साहब हम लोग Metro से उतर चुके हैं। फर्स्ट आज की हमारी वाली जो प्लान में है वो है montmartre. थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में इधर उधर हो सकता है, मैं डाल दूंगा नाम, बट आप वो प्रोनाउंसिएशन को भूल जाओ, लेकिन आप व्यू एंजॉय करना है यार, क्योंकि यहाँ से हल्का सा दिख रहा है बट हमको थोड़ी सी पहाड़ी पे चढ़ना है अभी, और आपको दिखाते हैं अभी सारा व्यू, तो बने रहिए। तो भाई साहब montmartre, क्या प्रोनाउंसिएशन है, बट भाई साहब इसके बारे में आपको बताता हूँ। तो ये Paris की सबसे बड़ी हिल है, हिल मतलब पहाड़ी, अपने यहाँ पे बोलते हैं ना भाई लंबी पहाड़ी है, तो सेम इसीलिए ये बहुत ज़्यादा फेमस है कि ये सबसे ऊंचाई पर है। इसकी जो हाइट है, हाइट बोल सकते हो 130 मीटर है, तो काफ़ी ऊंचाई पर है और ये Paris की सबसे ऊंची हिल है। सो आप अभी व्यू एंजॉय करो।
भाई कुछ तो चल रहा है इधर,
Et certains s'inscrivent dans la bienveillance de cet État, c'est-à-dire la diversité du peuple français.
protest चल रहा है क्या? भाई साहब जैसे अपने यहाँ पे माता जी के यहाँ पे जाते ना अपन टेकरी पे, वैसा ही फील आ रहा है भाई, मतलब पहाड़ी चढ़ने में। भाई साहब बारिश भी आ गई है, देखो पब्लिक एकदम भाग रही है। <laughs> देखो एकदम भागा भागी चल रही है। <laughs> भाई साहब ये देख सकते हो यार, एकदम भयंकर चालू हो गई यार। ये देखो भाई हवा भी चालू हो गई, भागा दौड़ी देखो इधर पब्लिक एकदम भाग रही है। <laughs> जान बचा के देखो उधर। भाई साहब हर किसी ने अपनी अपनी छत संभाल ली है इधर देखो पेड़ों के नीचे पब्लिक देखो। तो आपको बोला ना मैंने, यूरोप का वेदर ही ऐसा रहता है भाई, इतनी भयंकर धूप आ रही थी ना। भगवान की आवाज भी देख लो, एकदम दहाड़े मार रहे भाई साहब, वैसे ही फील आ रहा है, देख सकते हो आप माता की टेकरी पे चलते ना। <laughs> भाई साहब पुलिस भी देखो गनमैन एकदम गन लेके। तो भाई साहब Paris के सबसे ऊंची हिल पे देखो मोटा क्या कर रहा है भाई। <laughs> मायो डाल के चिकन एकदम ठूसा है, चिकन विंग्स देख सकते हो डब्बे में। बस कर भाई। और ये चर्च है भाई। और भाई साहब अभी देख सकते हो आप एकदम धूप आ गई है और फिर से दरबार चालू हो गए और पब्लिक एकदम आती हुई देख सकते हो यार। सूर्य भगवान क्या कर रहे हो यार आप। <laughs> तो चलो भाई ये वाली प्लेस को बाय बाय करते हैं, बाय बाय। तो भाई साहब ये है Paris की सबसे फेमस जो जगह है आइसक्रीम की, ये है भाई। भीड़ तो बहुत भयंकर रहती है और खतरनाक फ्लेवर की है यार इनके पास में। देखो मुड़े लजीज है यार ये वाला, मैंने अलग तरीका लिया लेकिन बहुत भीड़ रहती है यार। तो वैसा montmartre से हम लोग अभी आगे जा रहे हैं नेक्स्ट वाली डेस्टिनेशन जिसका नाम है नोत्रदाम, और वो भी काफी फेमस है। तो सारी चीजें दिखाएंगे, बने रहिए। भाई साहब यहाँ पे ओलंपिक का कुछ तो इवेंट चल रहा है यार, भयंकर चल रहा है भाई, एकदम देख के दिखा दो आपको, एकदम मजा आ जाएगा आपको। टीम ऑरेंज, और वो रहा भाई नोत्रदाम, अभी उसके पास जाके आपको दिखाते हैं। भाई साहब मैराथन चालू हो गई है, देख सकते हो आप।
Le départ est dans 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, départ. Orange Night Run, deuxième départ.
ये भाई देखो क्या चल रहा है इधर, तो मतलब उल्टी साइकिल चला रही फालतू में, टाइम पास कर रही है। भाई साहब देखो ये पब्लिक किसको देखने के लिए आई है बता दो आपको। ये पब्लिक देखने आई है नोत्रदाम। वैसा मोटर में भी हम लोग भी यहाँ पर भी बैठ गए, थोड़ा सा आराम करें भाई, चल चल के बहुत ही थक गए। मोटा थका कि नहीं तू? <laughs> कोई बात नहीं, अभी आपको व्यू देख लो यार, बहुत ही बढ़िया है। और ये काफ़ी साल पहले जल भी गया था, उसके भी बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ।
तो भाई साहब ये जो नोत्रदाम cathedral है वो बेसिकली एक चर्च है और इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूँ मैं आपको कि 2019 में, मतलब अप्रैल में 2019 में यहाँ पर आग लग गई थी। और एक्सपर्ट का माना जाता है कि ये जो आग है वो लगी थी सिगरेट से या फिर इलेक्ट्रिसिटी के शॉर्ट सर्किट से आग लग गई होगी, ऐसे ये मान रहे। और वो आग के कारण क्या हुआ था कि इसका जो रूफटॉप था वो पूरा का पूरा जल गया था, भयंकर जल गया था। और अभी तक के मतलब ये काम चल ही रहा है उसका वाला, उसको रिकवर कर रहे हैं और बोल रहे कि 2024 जो है दिसंबर तब तक के ये काम हो जाएगा और पब्लिक के लिए ओपन हो जाएगा, ऐसा बोल रहे हैं। आपको दिखाता हुआ ये पूरा ऊपर का तो काला काला भी दिख रहा है उधर, और पीछे काम ही चल रहा है, देख सकते हो आप। ये देखो ये जो है वो पूरा काला काला दिख रहा है और उधर पीछे अगर देखोगे आप तो काम चल रहा है। इधर से भी पीछे से दिखाता हूँ आपको, इधर से भी काम चल रहा है। सो यार ये और ये इधर बोल रहे कि जो फ्रेंच जो कल्चर है इनका गोथिक आर्किटेक्ट है उसका एक अटूट एग्जाम्पल सेट करता है ये वाला चर्च बोल रहे, क्योंकि बहुत ही बारीकी से ये बनाया गया है। बहुत ही फाइन आर्ट है यार मतलब, लेकिन जल गया है तो अभी इतना दिख नहीं रहा है ऊपर का, लेकिन आप ये वाला चीजें देख सकते हो यार, मतलब एकदम बारीक बारीक चीजें बनाई है, बट अंदर से और भी बेहतरीन होगा। कभी मौका मिलेगा तो जरूर जाएंगे यार। तो भाई साहब नोत्रदेम के बाद में अभी नेक्स्ट स्पॉट जा रहे हैं और उसके केवल 1 किलोमीटर ही था, तो बता दे उसका नाम, बने रहिए। तो भाई साहब हमारा जो नेक्स्ट स्टॉप है ये है pantheon. पास में जाते और आपको दिखाते हैं, उसके बारे में कुछ बताते भी स्पेशल चीज, बने रहिए।
तो भाई साहब ये जो आप पीछे देख रहे हो ये pantheon, ये जस्ट बनने के बाद में क्या हुआ था कि फ्रेंच रिवोल्यूशन चालू हो गया था, मतलब फ्रेंच क्रांति चालू हो गई थी। उसमें काफ़ी सारे फ्रेंच जो लोग हैं उन्होंने अपना बलिदान दिया था, मतलब वो शहीद हुए थे। तब उनकी जो गवर्नमेंट थी उस टाइम पे उन्होंने ये जो pantheon है उनको बरी करने के लिए यूज़ में लाया था, मतलब जो भी शहीद हुए थे सारे लोगों के यहाँ पे बरी किया था। तो फिर लोग उनको मतलब काफ़ी इमोशनल रहते तो उनको फिर पूजने लगे, तो फिर ये थोड़े टाइम के बाद में इसको चर्च बना दिया गया। सो भाई साहब नेक्स्ट स्पॉट आते आते शाम हो गई है, बट इसको शाम में ही दिखाने का मज़ा था। चलते भाई साहब, देखो इसको वापस। अंधेरा कायम रहेगा महामहिम तमराज किल्विश।